हम शुरुआत करते हैं कंप्यूटर की सबसे पॉपुलर input Device जो कि keyboard. Keyboard दो शब्दों से बना है, पहला की, दूसरा बोर्ड। की का मतलब होता है बटन और बोर्ड का मतलब होता है एक पटला, अर्थात दूसरे शब्दों में एक ऐसा पटला जिस पर बहुत सारे बटन हों। keyboard ka kaam कंप्यूटर में हमारे इनपुट करे हुए डाटा को पहुंचाना है। keyboard एक पेरिफेरल है। अब पेरिफेरल नाम से आप लोगों के दिमाग में एक सवाल खड़ा हो गया होगा कि पेरिफेरल डिवाइसेस क्या होती हैं। ऐसी डिवाइस जो कंप्यूटर से जुड़ी होती हैं उनको हम लोग पेरिफेरल डिवाइसेस कहते हैं, या ऐसी डिवाइस, ऐसे उपकरण, ऐसे यंत्र जो कंप्यूटर के सीपीयू से जुड़े हुए होते हैं उनको हम लोग पेरिफेरल डिवाइसेस कहते हैं। जैसे प्रिंटर हो गया, माउस हो गया, keyboard हो गया, इन सबको हम लोग सीपीयू से जोड़ते हैं, इसीलिए हम लोग इनको पेरिफेरल डिवाइसेस कहते हैं। keyboard भी एक पेरिफेरल डिवाइसेस है जो कि एक टाइपराइटर की तरह देखने में लगता है। टाइपराइटर आप लोगों ने देखा होगा, तो टाइपराइटर की तरह देखने में लगता है। इसका काम टेक्स्ट, टेक्स्ट का मतलब ए बी सी डी या जो भी हम कुछ लिखते हैं वो, और करेक्टर, इन दोनों को इनपुट कराने में काम में आता है। इसका आकार जो है मोस्टली एक रेक्टेंगुलर शेप में होता है। इसमें कम से कम 104 से 108 की के सम, 104 से 108 की, की का मतलब बटन, इतने होते हैं। अलग-अलग keyboard में अलग-अलग बटन होते हैं, लेकिन मोस्टली keyboard में 104 से 108 के बीच में बटन होते हैं। इसमें कई एक प्रकार के बटन होते हैं जिनको मैं विस्तार से बहुत प्यार से आपको समझाऊंगा कि keyboard के किस टाइप के बटन क्या-क्या काम करते हैं। जैसे अल्फ़ाबेटिक बटन, नंबर बटन, कुछ सिंबल के बटन होते हैं, कुछ फंक्शंस की होती हैं, कुछ एरोज की होती हैं और कुछ विशेष प्रकार के इसमें बटन भी होते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखें, मैं एक-एक बटन, एक-एक चीज़ के बारे में आपको बताऊंगा कि keyboard का आकार, keyboard के बटन किस प्रकार से कार्य करते हैं। keyboard की संरचना के आधार पर हमने इनके जो बटन हैं, जो इनकी कुंजियां हैं, उनको हम लोगों ने छह भागों में बांटा है। हर एक चीज़ को समझते जाइए और याद रखने वाली बात यह है कि कौन-कौन सी input Device है, उन सबको नोट कर लीजिए। अभी जस्ट पहले जो आपने देखा था एक लिस्ट थी, उसमें सारी input Device के नाम थे, वो आप एक कॉपी पे नोट कर लीजिए, इसको याद कर लीजिए और एक एक करके मैं आप लोगों को समझा रहा हूँ। तो अब हम बात करते हैं कि keyboard की संरचना के आधार पर इनके जो बटन हैं उनको हम लोगों ने छह भागों में बांटा है। एक एक करके हम इनके भाग को पढ़ते हैं। keyboard की संरचना के आधार पर हमने इनको छह भागों में डिवाइड करा है। पहला alphanumeric key, numeric keypad, function key, विशिष्ट उद्देश्य कुंजियां, modifier key, कर्सर की। एक एक करके मैं इनके बारे में आप लोगों को अभी पढ़ाता हूँ, ध्यान से समझिए।
अल्फ़ा न्यूमेरिक की, इसमें आपके अल्फ़ाबेट्स आ जाते हैं, नंबर्स आ जाते हैं, ए से लेके जेड तक अल्फ़ाबेट आ जाएंगे, ज़ीरो से लेके नौ तक नंबर आ जाएंगे। कुछ चिन्ह जो आपके सामने दिखाई दे रहे हैं ये सारे के सारे अल्फ़ा न्यूमेरिक की में सम्मिलित हैं। जैसा आप लोग देख रहे हैं अल्फ़ा न्यूमेरिक की का फोटो, वो सारी चीज़ हमारे किस में आ गए, अल्फ़ा न्यूमेरिक में आ गए। इनका यूज़ करके हम कंप्यूटर में ये सारे करेक्टर या ये सारे नंबर या ये सारे सिंबल्स कंप्यूटर तक पहुंचा सकते हैं। अब हम बात करते हैं न्यूमेरिक कीपैड की, यानी एक ऐसा पेड या ऐसा एक बटन जिसमें हमारे नंबर्स हो। इसमें टोटल सत्रह बटन होते हैं जिसमें ज़ीरो से नौ तक अंक के नंबर होते हैं, ज़ीरो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। उसके बाद कुछ हमारे मैथमेटिक्स ऑपरेटर होते हैं जैसे प्लस का निशान, माइनस का निशान, गुणा का निशान और भाग का निशान। इसके साथ एंटर बटन भी होता है। तो ये सारे के सारे न्यूमेरिक कीपैड में आते हैं। दोस्तों, एक कोने में नम लॉक का बटन आपको दिखाई दे रहा है। नम लॉक का बटन दबाने से न्यूमेरिक कीपैड लॉक हो जाता है। अगर हमको न्यूमेरिक कीपैड काम नहीं कराना है तो हम नम लॉक का बटन दबा दें। नम लॉक का बटन दबाने से कीबोर्ड के ऊपर नम लॉक के ऊपर एक लाइट जल जाती है, जिससे हमें पता चल जाता है कि हमारा न्यूमेरिक कीपैड जो है वो इस समय बंद है, यानी लॉक है। फिर हमारा न्यूमेरिक कीपैड काम करना बंद कर देगा। तो ये न्यूमेरिक कीपैड है। अब मैं आपको अगला इसका बताता हूँ। अब बात करते हैं फंक्शंस कीज़ के बारे में। कीबोर्ड के ऊपर आप लोगों ने देखा होगा कि ऊपर सबसे ऊपर F one, F two, F three, F four इस तरह की बारह बटन होते हैं। इनको हम फंक्शंस कीज़ कहते हैं। इन बटनों का इस्तेमाल एक फंक्शंस के रूप में किया जाता है। ये सॉफ्टवेयर के अनुसार ही अपना कार्य करते हैं। अलग-अलग कीबोर्ड में इसके अलग-अलग प्रकार के कार्य हैं। इन सारे बटनों को F1 को, F2 को, F3 को, इन सबको एक अपना अपना काम सौंप रखा है। इसी काम को हम लोग फंक्शन कहते हैं और इसी काम सौंपे जाने की वजह से इनको हम लोग फंक्शंस की कहते हैं। अक्सर ये सवाल आ जाता है कि कीबोर्ड में कितनी फंक्शंस कीज़ होती हैं, तो आप लोग ध्यान रखेंगे कीबोर्ड में 12 फंक्शन की होती हैं। कितना होती हैं? 12 फंक्शंस कीज़ होती हैं। अब हम बात करते हैं स्पेशल पर्पस की की। जैसा इनका नाम है वैसा ही इनका काम। इन सारे बटनों का यूज़ एक स्पेशल कार्य करने के लिए बनाया गया है, यानी इन सभी बटन एक विशेष प्रकार का स्पेशल कार्य करते हैं। जैसे स्लीप है, पावर है, वॉल्यूम है, स्टार्ट है। ये सारे के सारे बटन जो आप सामने देख रहे हैं ये स्पेशल पर्पस कीज़ में आती हैं। इनका अपना एक स्पेशल अलग स्पेसिफिक टास्क है, इसलिए इनको हम लोग स्पेशल पर्पस कीज़ कहते हैं। अब मैं modifier keys के बारे में बात करूंगा। हमारे कंप्यूटर सिस्टम में तीन विशेष प्रकार की कीज़ होती हैं जिनको हम लोग modifier key कहते हैं, जैसे शिफ्ट, कंट्रोल, अल्ट। अगर आप इनको अकेले दबाओगे तो इनका कोई खास प्रयोग नहीं है। ये वाले बटन अन्य बटनों के साथ दबाए जाते हैं, इसलिए इनको हम लोग मॉडिफायर बटन कहते हैं। ध्यान रखिए शिफ्ट, कंट्रोल और अल्ट। अब हम बात करेंगे कर्सर की की। हमारे कीबोर्ड में जो आपके सामने दिखाई दे रहे हैं इस तरीके के चार बटन होते हैं जिनकी सहायता से हम ऊपर जाते हैं, नीचे जाते हैं, पेज पर लेफ्ट जाते हैं, राइट जाते हैं, इसलिए इनको हम लोग कर्सर की कहते हैं। इनका दूसरा नाम नेविगेशन की भी है, क्योंकि ये स्क्रीन पर एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं। ध्यान रखिए कर्सर की का दूसरा नाम नेविगेशन की भी है। अब हम कीबोर्ड के प्रकार के बारे में पढ़ेंगे। सामान्य तौर पर कीबोर्ड तीन प्रकार के होते हैं। मार्केट में तीन प्रकार के कीबोर्ड अवेलेबल हैं। हम अपने यूज़ के हिसाब से कीबोर्ड इस्तेमाल कर सकते हैं। पहला साधारण कीबोर्ड, जो हम लोग आमतौर पर अपने कंप्यूटर सिस्टम में इस्तेमाल करते हैं, उसको हम लोग साधारण कीबोर्ड या इंग्लिश में नॉर्मल कीबोर्ड कहते हैं। दूसरा वायरलेस कीबोर्ड या फिर तार रहित कीबोर्ड। इसका मतलब ऐसा कीबोर्ड जिसमें तार ना हो। आपने देखा होगा कुछ कीबोर्ड्स में तार नहीं रहता, तो इसको हम लोग तार रहित कीबोर्ड भी बोलते हैं। तीसरे प्रकार का अर्गोनॉमिक कीबोर्ड। अर्गोनॉमिक कीबोर्ड कैसा कीबोर्ड होता है? अर्गोनिक, अर्गोनॉमिक कीबोर्ड हमारे सहायता के लिए बनाया जाता है जिससे हमारे हाथ नहीं थकते। ये तीसरे प्रकार का कीबोर्ड है, ये भी मार्केट में अवेलेबल है। अर्गोनिक कीबोर्ड की मदद से ये इस डिज़ाइन से बनाया जाता है जिससे हाथों पर ज़्यादा जोर ना पड़े और स्पीड भी बहुत अच्छी बने। तो तीन तरह के कीबोर्ड मैंने पढ़ाए, एक तार वाला कीबोर्ड जिसको हम लोग साधारण कीबोर्ड कहते हैं, दूसरा वायरलेस कीबोर्ड जिसको हम लोग बिना तार कीबोर्ड वाला कहते हैं, तीसरा अर्गोनिक कीबोर्ड जो हमारी सहायता के लिए बनाया गया है, जिसकी मदद से आप आराम से बहुत अच्छी तरीके से, बहुत तेज़ तरीके से टाइपिंग कर सकते हैं, जिसमें हमारा हाथ भी नहीं थकता।